पहले खपड़े सिवान से जोहां सेंटरल को ओपरेटिव चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा निर्धारित कारेकर्म के अनुसार नामांकान एवं समविक्षा कितिती समाप्त हो गई है बद्वार को नाम वापसी कितिती निर्धारित है नाम वापसी के साथ ही आज ये तै हो जाएगा कि अध्यक्ष हुपाध्यक्ष एवं निदेशक पद पर कितने प्रत्याशी चुनावी मैदान में रह गए है और इस पद के लिए किस प्रत्याशी के बीच मतदान होगा गौरखने वाली बात तो ये है कि भिभिन पदों के प्रत्याशी करी धूप में गर्मी के बावजूद मतदाताओं से जन संपर्त में जुटे हुए है क्योंकि अब दिनों दिन मतदान की तिती नजी का रही है 12 अपरेल को मतदात के बाद मतगनना भी हो जाएगी निदेशक पद पर एक नामांकन पत्र रद होने के बाद 21 सुमिद्वार रह गये हैं वही अधियक्ष के लिए 3 अउप अधियक्ष के लिए 6 नामांकन पत्र समविक्षा में सही पाई गये थे इसमें बताते चले कि कई अभियारतों का नाम दो सेट में भी हुआ है अब नाम वापसी कि तिती समाप्ठ होने के बाद जो अभियारतियों की सूची निर्गत की जाएगी इसमें पता चलेगा कि किस पद के लिए कितने प्रत्याशी चुनाओ मैदान में रहेंगे अगली खबर नालंदा जिले के बिहार शरीफ की रौनक पांस दिनों के बाद धीरे धीरे पटरी पर लोटने लगी है मंगलवार और बुद्वार को भी शहर के अधिकतर दुकाने खुली शहर के कुछ समवेदन श्री लेलाकों में दुकाने बंद रही कुछ संख्या में टेमपो वा ईरिक्षा भी चलती देखी गई हलाकि उसमें सवारी नाम मातर के ही थी दो बचे अधिकतर लोगों ने अपनी अपनी दुकाने बंद कर दी चार बजे कई अस्थानों पर पुलिस दुकानों को बंद कराती दीखी दो अपरेल से शहर में शांती का महौल है उसके बाद से कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है शहर में अफवाहो का बाजार अभी घर्म है बिभिन राजनेतिक दल्यों के लोगों भी समवेधना जोताने के लिए पहुचने लगे मंगलवार को निकलने गए सदभावना मार्च का असर देखने को मिला बुदवार को सोह सराई इलाके में मार्च निकाला गया अगली खबर बिहार के मुक्यमंत्री नितीश कुमार ने बिहार शरीफ और सासरा में राम नवमी पर हुए हिंसा को लेकर बीजेपी और केंद्र सरकार पर गंभी रारोप लगाये है उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी केंद्रिये गिरी मंत्री अमितिशा और असदूदी नोवैसी का नाम लिये बगएर ही उन्हें जम कर लपेटा सीएम नितीश ने कह दिया ये लोग दिल्ली में क्या कर रहे हैं देख लीजे सोशल मीडिया पर दूर प्रचार हो रहा है दो लोग है जिसमें से एक राज कर रहे है और दूसरा उनका इजन्ट है ये लोग सब इधर उधर करने का काम कर रहे है नितीश के इस बयान से कयास लगाय जा रहा है कि राज करना बोल कर एक तरफ वो नरेंद्र मोदी और अमितिश शाह पर हमला कर रहे हैं तो दूश्री तरफ एजेंट बोल कर अस्दूदी नोव ऐसी पर निशाना साध रहे हैं नितीश कुमार ने जगजीवन राम की जयनती के मोखे पर बुद्वार को मीडिया से बातचीत की इस दौरान नालंदा और सासराम हिंसक के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि एक साजिस के तहट दोनों जगों पर दंगा करवाय गया ऐसे पहले कभी ने हुआ है अचानक से वहा सामल ये भी बगयार कहा कि एक जगह जिनको जाना था वहां जानबूश करकरवाया है ये सब साजिस के तहत हुआ है नितीश ने बताया कि दोनों ही जिलों की इस्तिती पर उनकी नजर है अधिकारी जाज कर रहे है हालात काबू में है और घर घर जाकर चेकिंग की जारी है जल्दी उपदरवी और दंगाईयों की साजिस सब के सामने आजाएगी। होगा परिक्षाए 11 बच के 30 मिनट से 1 बच के 30 मिनट तक चली जाएगी इसमें 3 सेक्षन होगे सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप के पूछे जाएंगे कुल 80 सवाल होंगे जो 100 अंकों के होंगे Mental Ability Test में 40 सवाल 50 अंक के पूछे जाएंगे इसके लिए 60 मिनट का समय दिया जाएगा Arithmetic Test 20 सवाल 25 के होंगे Language Test में 20 सवाल 25 से पूछे जाएंगे दोनों के लिए 30-30 मिनट का समय दिया जाएगा